haryana में ही एक गांव ऐसा है जहां दूध बेचा नहीं जाता।
थोड़ा ही तो मुंह करे कैमरे का नहीं।
भाई हाथ में डोली, कहाँ जा रहे हो?
ये भाई दूध लेने जाऊं दूसरे गांव में।
तो इस गांव में नहीं मिलता क्या?
इस गांव में बिकदा को नहीं भाई मोल।
ताई निकाल लिया दूध?
निकाल लिया बेटा।
तो ताई फिर इस दूध को बेचते नहीं है?
ना बेटा, हमारा मानता है फुलपुरी बाबा की। घी बेच दिया।
लस्सी, लस्सी नहीं बेचते?
ना, लस्सी नहीं बेचता।
फ्री में ले लिया करो, फ्री में तो दे देते हैं।
फ्री में चाह जोगा दे देंगे, पीण जोगा तो कौन देवे है।
एक दिन एक घर से ले लिया, दूसरे दिन दूसरे घर से ले लिया।
ना भाई साहब, नू थोड़ी ना मांग्या जा बार बार है।
आज हम आपको बताएंगे कि कौन सा है वो haryana का गांव जहां दूध कभी बाहर बेचा नहीं गया। किसान के लिए दो चीज़ें सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं, एक ज़मीन और दूसरा उसके पशु। ज़मीन किसान को अनाज देती है और पशु उसको दूध देते हैं। और haryana की बात की जाए तो haryana के लिए तो कहा जाता है जी दूध दही का खाना देसा में देश haryana. लेकिन haryana में ही एक गांव ऐसा है जहां दूध बेचा नहीं जाता। दूध का यूज़ जो है, दूध का इस्तेमाल जो है वो गांव में ही होता है, गांव से बाहर दूध नहीं जा सकता। आखिर कौन सा है वो गांव और क्यों पुराने समय से, सौ सालों से, डेढ़ सौ सालों से ये चल रहा है कि आज तक गांव से बाहर दूध नहीं गया। और अगर किसी ने दूध बेचने की ज़रूरत की तो उसका फल जो है वो उसके लिए अच्छा नहीं रहा। आज हम आपको बताएंगे कि कौन सा है वो haryana का गांव जहां दूध कभी बाहर बेचा नहीं गया। चलिए हमारे साथ हम बात करते हैं उस गांव के निवासियों से। गांव का नाम है नाथूवास और हमारे साथ ग्रामीण हैं, उनसे बात करते हैं कि आखिरकार क्या वजह है कि इस गांव से बाहर कभी दूध बेचा ही नहीं गया। ताऊ राम राम।
राम राम।
क्या हाल है ताऊ?
ठीक है भाई।
ताऊ क्या वजह है कि यहाँ से गांव से बाहर दूध जाता ही नहीं?
भाई हमारे कोई बाबे की कृपा है, इसके नहीं बेचा जाता है दूध। गांव में वैसे चाहे कितना इकट्ठा कर लो, बाकी बेचा नहीं जाता।
गांव से बाहर बेच ही नहीं सकता कोई भी?
नहीं बेच सकता कोई भी।
गांव के अंदर भी नहीं बेच सकता, गांव के अंदर भी नहीं बेच सकता।
अच्छा जी। ना गांव से बाहर ना गांव से अंदर।
हाँ, वैसे फ्री में दे सकते हैं,
फ्री में दे सकते हैं, फ्री में चाहे जहां मर्जी का कोई भी ले जाओ, कारण क्या है, मतलब हुआ क्या था ऐसा और ये कब से चला रहा है ऐसा कि दूध गांव से बाहर जाएगा नहीं?
कोई भी ले जाओ। ये काफ़ी वर्षों से चल रहा है, हमारे बुजुर्गों ने किया हुआ है।
तो हुआ क्या था?
पशु बीमार हो गए थे।
अच्छा जी, ताऊ जी बोलना चाह रहे हैं।
भैंस बीमार हो गई थी घर गेल।
अच्छा जी,
उस टाइम में बाबा ने ये बंद ला
जो यहाँ बाबा थे उन्होंने बंधन लगा दिया।
हाँ दूध नहीं बिकेगा, बोथा नहीं करोगे, गुड़गड़ी नहीं बजाओगे,
अच्छा जी,
जैसे डमरू वाली नहीं होती है,
सांग सांग नहीं होगा।
अच्छा सांग भी नहीं होगा।
हाँ ते मन नहीं बना।
तंबा नहीं बांधा जाएगा।
अच्छा,
काफ़ी बंधन लगाए।
कई बंधन थे, कोई याद नहीं मारे सारे।
तो तब से अब तक किसी ने कोई कोशिश भी नहीं की?
ना ना किसी ने बाहर दूध बेचा है तो टोटम रहा है, बाहर जाके डेयरी बना दी, टोटम रह गया।
अच्छा, यानी यहाँ तो गांव बेच ही नहीं सकते, अगर किसी ने बाहर जाके बेचा तब भी नहीं।
या गांव में नहीं, हाँ वो घाटे में रह गया।
यहाँ से कोई गांव से चला गया, बाहर चला गया कमाने, बॉम्बे चला गया, तो वहाँ जाके अगर दूध बेचना शुरू कर दिया तो
हम्म, हम्म। वो उनसे खैर नुकसान हो गया।
नुकसान हो गया, वहाँ जाके भी नहीं बेच सकता।
हाँ, ना।
तो फिर इतने सारे दूध का क्या करते हैं आप?
दूध काटे हैं, घी काटे हैं।
घी बेच सकते हैं?
हाँ घी बेचो,
घी जहाँ मर्जी बेचो।
घी खाओ बेचो कहीं भी।
दूध और लस्सी नहीं बेच सकते, दूध और लस्सी नहीं बेच सकते।
अच्छा जी,
घी यहाँ का कोई भी लेके जा सकता है। और मांग के लस्सी, जैसे हमारा शहर के नज़दीक होने से गांव, कम से कम रोज़ाना दो सौ ढाई सौ आदमी सब ने जान पहचान निकाल रखे, लस्सी लेके जाते हैं यहाँ से फ्री ऑफ कॉस्ट। हमारी लस्सी भी नहीं बिक सकती और ना ही दूध। ये गांव का
अच्छा, किसी ने कोई गांव में आया या उसको पता है कि हाँ यहाँ से हम दूध नहीं ले जा सकते, लेकिन कोई फ्री में मांगे तो दे सकते हैं।
ऐसा गांव में कोई भी फंक्शन हो, रामलीला करनी आ गए या कोई भजनी आ गया या कोई और काम के लिए आ गए, तो वो अगर बाल्टी लेके गांव में घूमेंगे तो गांव वाले उसकी बाल्टी भर देंगे, एक एक दो दो गिलास उसको दे देते हैं, मंदिर के लिए दे दे देंगे, पर किसी को सेल नहीं करेंगे, चाहे बकरी का दूध हो, चाहे भैंस का हो, चाहे गाय का हो, किसी का भी हो, गांव का गरीब हो चाहे कैसा ही उसकी कंडीशन है घर की, तो वो दूध नहीं बेचेगा। और बाहर जो गांव का कोई जाके कभी एक दो लोगों ने कोशिश की डेयरी खोलने की, गांव वालों ने तो आवाज़ उठाई उठाई, उससे पहले उसका नुकसान हो गया, भैंसें मर गई या बीमारियां आ गई या जो भी कारण हुए, तो वो बिजनेस नहीं करता हमारा गांव का आदमी, चाहे ऑस्ट्रेलिया जा बस जाए, दूध का नहीं करता।
अच्छा जी, चाहे दुनिया में जहाँ मर्जी रहें, लेकिन दूध का बिजनेस जो है वो नहीं कर सकते,
नहीं, वो दूध का मतलब अपनी डेयरी वगैरह अपने पशु रख के नहीं कर सकता।
वैसे बेच सकता है।
वैसे अगर कहीं से किसी ने मान ले मिल्क प्लांट का वो बूथ ले लिया कहीं फौजी ने बॉम्बे, वो करता हो तो पता नहीं, हमारी नज़र में वो भी नहीं है।
कभी ताऊ जी ऐसा हुआ कि किसी ने इस गांव में डेयरी खोलने की कोशिश की हो या दूध बेचने की कोशिश की हो?
गांव में डेयरी किसी कोशिश नहीं करी, बाहर कोशिश करी वो घाटे में रह गया,
अच्छा, उसका नुकसान ही हुआ है।
नुकसान होया।
और ताऊ जी अगर जब बात करें कि जैसे नुकसान हो रहा है या मान लो दूध कभी हम बेच ही नहीं सकते, तो ये एक तो ये हो गया कि पुराने समय की बात हो गई। अब आगे तो बच्चे हैं वो कभी बोलते नहीं है कि हाँ नहीं हमें अपनी डेयरी खोलनी है, हमने पशु बांध रखे, इतनी भैंसें बांध रखी हैं, हमारा दूध होता है, हमने डेयरी खोलनी है।
बोलते तो हैं भाई बांधने की, फिर बाकी हमारे जो बुजुर्ग हैं वही अब तक नाटते हैं भाई नहीं करने देंगे इस काम को, मतलब डंड लगा देंगे, को, कोशिश करेगा तो भी।
बच्चों का भी रुझान
दबाव देते हैं पंचायत भी, गांव के लोग भी इकट्ठा।
हाँ हाँ, कोई नहीं करेगा।
बच्चों का रुझान भी कम ही होता है कि भाई हम दूध बेचेंगे,
अच्छा जी, बच्चों का रुझान भी कम है और अगर किसी ने कोशिश की बेचने की तो मना कर देता है और नुकसान होता है।
वो नुकसान कर रहा है। हाँ बिल्कुल। बेच तो हमारा रुझान नहीं है तो हमारे ध्यान में नहीं आती कि दूध भी बेचा करें।
फ्री में चाहे जितना मर्जी ले जाए।
हाँ ले जाते हैं, लड़की की शादी हो दे देते हैं सारे मन चाहो जितना ले जाओ, लस्सी ले जाओ शादियों में रायता बनाने के लिए, वैसे भी ले जाते हैं अपने घर घर में यूज करने के लिए।
अच्छा ताऊ जी, एक तो ये हो गया कि जैसे यहाँ गांव के लड़के हैं वो चाहे जहाँ मर्जी जाएं वो दूध नहीं बेच सकते। गांव की किसी लड़की की शादी हो गई, दूसरे गांव में हो गई या तीसरे गांव में हो गई, तो वो लड़की फिर बेच सकती है?
हाँ वो लड़की बेचेगी, वो, वो तो हमारे गोत्र से गांव से निकल गई। हाँ
लड़की क्योंकि गांव से अलग होगी तो वो बेच सकती है।
वो तो बेचेगी, हमारी थोड़ी रही वो। सात फेरे होने के बाद में लड़की अगलों की हो जाती है, आगे देवी देवता को अपने को धोखा जो अपना काम करो।
क्योंकि जो सरनेम होता है वो चेंज हो जाता है ना, तो उसके बाद तो सब अगली साइड से हो जाता है।
हाँ जी।
तो इसलिए गांव से निकलने के बाद जब विदाई हो जाती है ना, विदाई होने के बाद में सारा मैटर अगलों का होता है, वो तो उसमें गांव का कोई सिस्टम नहीं रहता। तो लड़की अपनी तरफ से वहाँ बेच सकती है, लेकिन मेरे गांव से जुड़ा हुआ आदमी या लड़का या कोई भी है जो ज़मीन से जुड़ा हुआ हो, वो दुनिया के किसी भी हिस्से में जाकर दूध नहीं बेच सकता। लस्सी जितने भी सत्संग होते हैं या मंदिरों में दिवाली के टाइम पे और जो कुछ भी होता है ना, लस्सी मेरे गांव से अब जाती है पूरे। अब भी है ना, दिवाली के ऊपर भी तकरीबन घरों के अंदर ड्रम रखे हुए थे जो मंदिरों से आते हैं और यहाँ उसमें लस्सी इकट्ठी करते हैं और ले जाते हैं उसे प्रसाद के रूप में, जो अन्नकूट का प्रसाद बनता है ना, उस प्रसाद के रूप में बाद में वितरित करते हैं।
ताऊ जी, बाबा जी के बारे में बात हुई जिन्होंने ये सारे बंधन लगाए, उनके बारे में कुछ बताओ, कितने पुरानी ये बात है और कब ये सब हुआ?
पुरानी तो वो बताओ मेरे के याद हमारी तो इतनी याद है, दूध नहीं बिकता। पणवासी ने छठे भी नाले पणवासी ने हल नहीं जोड़ दे, ट्रैक्टर भी नहीं जोड़ दे, पणवासी ने माव ने नहीं जोड़ दे। ये याद है बोथा बाथा ये कुछ नहीं बांधे।
और एक बोले धोती भी नहीं लगाते।
हाँ
हाँ तैमन
टाइम निकल।
दो नहीं तय
हाँ मन नहीं मारते।
तैमन तैमन,
हर छठे महीना जो सिक्स मंथ की जो पूर्णमासी होती है ना, छठे महीने की, उसके अंदर एक भंडारा होता है यहाँ। उस भंडारा में जो भी यहाँ से निकला हुआ है गांव का, चाहे कोई कहीं पर भी हो, उस दिन तो वो बाबा के ऊपर जरूर तक जरूर आओ धोक मान खातर। जो भी यहाँ से एक बात खास है कि बाबा के अंदर जिसने भी मन्नत मांगी अपनी, वो कभी खाली हाथ नहीं गया है, उसकी सभी मन्नतें पूरी होती हैं, हाँ, कोई भी हो चाहे।
चाहे वो गांव से बाहर का ही हो।
हाँ।
आपने ये जो मेरे गांव के अंदर एंट्री करी, जो गेट बना था, यो गेट एक पिंड जी ने बनवाया था, उसने कोई ऐसी मन्नत मांगी थी, उसका वो काम सोल ही नहीं हो रहा था, दस पंद्रह लाख रुपए लगे हैं इसके ऊपर, तो उसका वो काम मंदिर पर धोख मार के गया था, एक महीना भी नहीं हुआ और उसका काम संपूर्ण हो गया। उसने आते ही सबसे पहले ये अपना गेट का कार्य चालू करवा दिया।
जी, तो ऐसी मान्यता है कि बाबा यहाँ पे थे और उन्होंने कहा था कि इस गांव से कोई भी दूध बाहर नहीं बेचेगा और उसके बाद गांव वालों ने उस चीज़ को माना और आज तक ये मान्यता है कि अगर कोई गांव से बाहर दूध बेचेगा तो उसका नुकसान ही होगा और उसी के बाद अब तक ये प्रथा चली आ रही है और गांव वालों का कहना है कि आगे भी ये प्रथा जो है वो जारी रहेगी। हमारे साथ ताई मौजूद हैं, अभी अभी दूध निकाल के लाई हैं। ताई राम राम।
राम राम बेटा।
ताई निकाल लिया दूध?
निकाल लिया बेटा।
कितना दूध देती है भैंस?
ग्यारह बारह किलो।
ग्यारह बारह किलो एक टाइम का?
एक टाइम का नहीं, दोनों टाइम का मान लो एक टाइम का। <laughs>
दोनों टाइम का। तो ताई फिर इस दूध को बेचते नहीं है?
ना बेटा, हमारा मानता है फुलपुरी बाबा की।
क्यों नहीं बेचते, क्या बोलते हैं?
कदे बुढ़ड़ा की मानता है
कि दूध बेचना नहीं है, फ्री में जितना मर्जी दे दो।
हाँ, हाँ
तो फिर इस दूध को जो घी बनता है या लस्सी होती है उसको बेचते हैं?
हाँ, घी बेच दिया।
लस्सी, लस्सी नहीं बेचते
ना, लस्सी नहीं बेचा।
हाँ जी भाई राम राम।
राम राम भाई साहब।
भाई हाथ में डोली, कहाँ जा रहे हो?
ये भाई दूध लेने जाऊं दूसरे गांव में।
तो इस गांव में नहीं मिलता क्या?
इस गांव में बिकदा को नहीं भाई मोल।
तो फ्री में ले लिया करो, फ्री में तो दे देते हैं।
फ्री में चाह जोगा दे देंगे, पीण जोगा तो कौन देवे है। रोला तो यो है भाई, नू हमने साढ़े तीन किलो दूध ले आऊं मैं बाहर तै, एक दूसरा पर साढ़े तीन किलो लूँ और मा-, मान ले भाई मेरे भैंस का दिक्कत आ जाए टाइम पर, टाइम पर उस टाइम उसके भी देंदी और मेरे देंदी हो, तो फिर वो हिसाब किताब बैठे को नहीं, नहीं इतना। और वाप भाई थोड़ी बहुत जरूरत का तो आपस में ले ले हैं गाँव में, कोई दिक्कत को नहीं होती।
तो रोज रोज नहीं देते फ्री में?
नहीं, रोज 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 तो भाई पाला पाटा को नहीं, कितना महंगा चाट खड़ बंदोले भाई चरावा हर एक का दिक्कत तो है यार इतनी महंगाई
तो एक, एक दिन एक घर से ले लिया, दूसरे दिन दूसरे घर से ले लिया।
ना भाई साहब, नू थोड़ी ना मांग्या जा बार बार है, तो इतना तो आपने भी पता होना चाहिए भाई, ए, ए, नू को नहीं, वो तो आपस में मेल मुलाजम है, आपस में हो जाए है।
और लस्सी?
लासी कितनी है ले लियो, लासी तो बाहर गांव के भी खूब लेना आवे है, पूरा बहनी, ए, के लोग आवे हैं भाई सुबह लेने। अल्लाह हाँ घी मिल जाए भाई।
और घी मिल जाता है। तो देखिए ये थे हमारे साथ इस गांव के ही हैं, लेकिन दूध लेने के लिए जो है वो बाहर गांव जा रहे हैं क्योंकि इस गांव में दूध पैसे से नहीं मिलता है, फ्री में आप ले लीजिए। लेकिन अब इनकी बात भी सही है कि फ्री में भी हर रोज़ कितना लें।
haryana के इस गांव की ये खासियत है और ये आज से नहीं है, सौ से ज़्यादा वर्षों से यही प्रथा जो है वो चली आ रही है और आगे भी, आगे की जनरेशन जो है वो भी इसको निभा रही है। सहयोगी कृष्णा के साथ संजीव कुमार, Des Haryana TV.